दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि रिया चुडेल आजाद हो चुकी है वो NCP मामले में जेल गई थी मगर अब इस मामले में भी उसकी आजादी हो चुकी है वहीं आप बाहर निकल कर उसने अपना असली रंग दिखाना शुरू कर दिया है वो ये साबित करने पर तुली होई है कि उस पर जो भी इर्जाम लगे थे सारे जूटे और बेबुनियादी इर्जाम थे और आप वो उन सबसे बदला लेती नजर आ रही है जिन्होंने भी उसके उपर आरोप लगाये थी जैसे कि उसकी पडोसन डिमपल थावानी जिसने कहा था कि उसने सुशान्त और लिया को तेरा जून की शाम को देखा था वहीं आप वो अंकिता लोखंडे पर भी केस करने जा रही है उसने लाइव आकर ये बात कही है कि अब अंकिता की बारी है जेल जाने की क्योंकि उसने मुझे पर गलत आरोप लगाये थे आपको बताते हैं दोस्तों कि अंकिता लोखंडे ने कई बार कहा था कि अगर सुशान्त वाकई डिप्रेशन के शिकार थे उनकी दवाईया चल रही थी तो ऐसे में लिया उन्हें ड्रग कैसे दे सकती थी क्योंकि हम सब जानते हैं कि ड्रग और डिप्रेशन की दवाईयां मिला कर खिलाने से कितने घातक परिणाम आ सकते हैं इसी बात के तएद अब रिया अंकिता पर केस करने जा रही है और उसने कहा है कि अब वो अंकिता को जेल पहुँचा के रहेगी तो ऐसे मैं अब इस नागिन का असली रूप बहरा रहा है जो पहले सिंपथी लेने के लिए सीधी साथी बनती नजर आ रही थी बेचारी बनती नजर आ रही थी वहीं अब वो अपने असली चुडैल वाले रूप में आ चुकी है ये सब इसी लिए हो रहा है दोस्तों क्यूंकि सीबी आई ने भी सुशान केस में अभी तक कोई एक्शन नहीं दिखाया वरना इसकी इतनी हिमत न बढ़ती ये समझ चुकी है कि सीबी आई ने तो अब तक कुछ किया ही नहीं एसे में हम इस चुडैल से कहना चाहते हैं कि अगर ये इस दुनिया के कानून से बच भी गई तो उपर वाले की लाटी से कभी नहीं बच पाएगी अगर सीबी आई ने नहीं भी किया तो वो उपर वाला सुशान का इंसाफ ज़रूर करेगा इस चुडैल को इसके करमों की सजा किसी ना किसी रूप में जरूर मिलेगी दोस्तों आप इस चुडैल से क्या कहना चाहेंगे कमेंट में जरूर बताएं जस्ट्रिस पर सुशान के लिए इस खबर को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेक करना ना भूले हर अपडेट के लिए बने रहे हैं हमारे साथ क्योंकि आप हैं तो हम हैं